Hello everyone, welcome back to EXAMBRO. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली जो भी वीडियो हैं उसके नोटिफिकेशन मिलते रहें। बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। हमारी यूट्यूब चैनल में आपको जेन्युइन चीज़ें मिलेंगी, जेन्युइन नोटिफिकेशन मिलेंगे और जेन आपको यहाँ पे फ्री में नोट्स मिलेंगे, जो भी आपको नोट्स मिलेंगे और फ्री में एजुकेशन वीडियो यहाँ पे आपको मिलेंगी। ठीक है, तो वीडियो बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन जो कि दिल्ली का है, वहाँ पे नई वैकेंसी आई है आपकी टीचरों के लिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है वॉक इन इंटरव्यू डेट है कि आप वहाँ पे इंटरव्यू देने जा सकते हैं अगर आपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट से आपने PGT करी है, PGT या TGT आप पास आउट है, तो ये बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। आप जानते हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन जो है kvs की जॉब बहुत ही रेपुटेटेड जॉब होती है और इस जैसे संगठन में जॉब पाना अपने आप में ही बहुत ही बड़ी बात है। ठीक है दोस्तों, और बहुत सी ऐसी वैकेंसी आती हैं जो केंद्रीय विद्यालय में आती है, बाद में आती है, उसमें आपका पहले ही बताने देना चाहता हूँ, ये जो वैकेंसी है ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेस है, तो आप इसमें वो मत होइए, हताश मत होइए। ये कॉन्ट्रेक्चुअल, टोटली कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब है। ठीक है, आपका एक कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड होगा, ठीक है, वो अभी बताया नहीं गया है, पर लेकिन जो भी आपका इसमें एक्सपीरियंस काउंट होगा दोस्तों वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा और वो बहुत आपको kvs में हेल्प करेगा जो बाद में वैकेंसी आती है, जिसमें कि आपकी बहुत बाद वैकेंसी जो परमानेंट वाली आती हैं उसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगता है या एक साल का मांगता है। तो ये बहुत ही सुनहरा मौका है, एक तरीके से आप अपना इंटर्नशिप टाइप का पूरा कर सकते हैं इसके ज़रिए और आपको एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा। तो आपको अगर आप केंद्रीय विद्यालय से आपका एक्सपीरियंस काउंट होता है तो आपको आगे के जो केंद्रीय विद्यालय में वैकेंसी आती है तो उसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिलता है, क्योंकि इसका जो एक्सपीरियंस होता है वो अच्छा खासा काउंट होता है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे PGT मांगा गया है, आपके केंद्रीय विद्यालय की, की वैकेंसी आई है, वॉक इन इंटरव्यू है आपका, और ये नाइनटीन कब है इसकी जो आपकी जो इसका इंटरव्यू है आपका नाइनटीन फरवरी से, यानी कि आज कितने, आज फोर्टीन फरवरी, आज से पाँच दिन बाद करीब आप आपका है नाइनटीन फरवरी को इसका टाइम इंटरव्यू है वेन्यू पे, और सुबह आठ बजे से इसका इंटरव्यू स्टार्ट होगा और इसका जो इंटरव्यू चलेगा वो बीस फरवरी तक चलेगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में क्या-क्या मांगा गया है, इसमें PGT मांगी गई है और TGT मांगी गई है। PGT आपका इंग्लिश, हिंदी, फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायोलॉजी से होना चाहिए, मैथ्स और कंप्यूटर साइंस और कॉमर्स, इकोनॉमी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस से होना चाहिए। TGT आपका, TGT आपका इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, साइंस और सोशल साइंस और संस्कृत से होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये काउंसलर की स्टाफ नर्स भी है, इसमें कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन भी और साथ में डांस और म्यूजिक टीचर की भी इसमें वैकेंसी है, साथ में योगा टीचर की भी है, गेम्स स्पोर्ट्स वालों की भी है और स्पेशल एजुकेटर की इसमें और आर्ट्स एजुकेटर टीचर की भी इसमें वैकेंसी है। ठीक है दोस्तों, तो ये नोटिफिकेशन आपका केवी नोएडा का है।
ठीक है दोस्तों, इसमें आपको वॉक इन इंटरव्यू करना है, पी आपके पास PRT, PGT और TGT आप और अदर पोस्ट के लिए ये आपको नोएडा डॉट इस वाली वेबसाइट से आपको मिल जाएगा। नोएडा डॉट ये है ना, Noida dot K V S dot A C dot in, आप इसकी वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन लिंक पे भी इसका लिंक दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पे जाकर आप पूरी इसकी डिटेल देख सकते हैं। और लास्ट डेट ऑफ सबमिशन भी इसकी फरवरी ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन है, मतलब कि आपको वहाँ पे जो वेन्यू में पहुँचने का है आपको, आप 19 में जा सकते हैं, आप 20 में जा सकते हैं, ठीक है। तो पर लेकिन आप सुबह 8 बजे जाइएगा, रिपोर्टिंग टाइम टाइम से करिएगा, क्या पता आपको लेट हो जाए तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। और ये जो वैकेंसी आई है आपकी ये सिटी नोएडा में आई है और स्टेट UP में आई है, ठीक है। तो बेसिकली है दिल्ली की ही ये, ठीक है, पर लेकिन जो इसका वेन्यू टाइम है वो नोएडा और UP के लिए रखा गया है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद कंट्री इंडिया, जाहिर सी बात है इंडिया ही होगी। ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर केंद्रीय विद्यालय, केंद्रीय हिंदी संस्था है और इसमें क्वालिफिकेशन आपके डिप्लोमा के लिए भी है, आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए भी है आपके, और अदर क्वालिफिकेशन के लिए भी है, ठीक है। ठीक है, इसके बाद आपको और फंक्शनल इसमें एजुकेशन और मेडिकल मांगा है। देखिए आपका PRT जो है आपका सीनियर सेकेंडरी PRT के लिए आपका क्या मांगा गया है, PRT के लिए मांगा गया है आपने जो टेन प्लस टू है वो आपकी फिफ्टी परसेंट से पास आउट होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। और for the post of PRT the candidate should possess two year diploma education, यानी कि आपने दो साल का आपने B.Ed करा होना चाहिए, या डी डी का डिप्लोमा इन एजुकेशन किया हो, ठीक है, या और आपने सी टेट की पास किया हो जो कि फिफ्थ वाला हो, सी टेट आपने कंडक्टेड जो सी बी एस ई ने किया था वो आपने पास किया हो, ठीक है दोस्तों। इसके बाद ये है कि और competence to teach through the Hindi और हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम, यानी आप हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आप पढ़ाने में सक्षम हो, ठीक है। TGT आप यहाँ पे मांगा है वो चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स हो, किसी भी रीजनल एजुकेशन से आपने किया हो एनसीईआरटी का, और कम उसमें कम से कम पचास प्रतिशत आपने मार्क्स पाए हो, या फिर आपने बैचलर डिग्री करी हो जिसमें कि आपने फिफ्टी परसेंट मार्क्स पाए हो, ठीक है। इसके बाद यह है कि सी टेट पास की, देखिए सी टेट दोनों में ही मांगा गया है, सी टेट पास आउट किया होना चाहिए, ठीक है, जो भी आपका सी बी एस ई ने सी टेट करवाया था, ठीक है, उसके गाइडलाइन के अकॉर्डिंग, ठीक है। PGT टू ईयर का आपने यहाँ पे ये है कि PGT टू ईयर का आपका post graduation M M S C से जो होता है, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन से जो आपका ये होगा M S C course of regional college of education of N C R T in the concern subject, ठीक है। मास्टर डिग्री फ्रॉम द, और मास्टर डिग्री से कम से कम आपकी पचास प्रतिशत आपके नंबर होने चाहिए। इसी तरह कंप्यूटर साइंस से भी आपका PGT मांगा गया है, जैसे फिफ्टी परसेंट मांगा गया है। आप अगर आप B tech B B B tech वालों के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी अगर आपने कंप्यूटर साइंस और I T से करा तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है, आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, आप इस इंटरव्यू को देने जा सकते हैं। डिप्लोमा इन कंप्यूटर और साथ में डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस, ठीक है, कंप्यूटर साइंस और डिप्लोमा वाले भी इसको पोस्ट ग्रेजुएशन, जिन्होंने डिप्लोमा पोस्ट ग्रेजुएशन में किया है वो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जिन्होंने एमएससी कंप्यूटर साइंस या एमसीए कर रखा है वो भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि बेसिकली कंप्यूटर साइंस वाली को आप भर सकते हैं, ठीक है। या फिर जिसने डोएक से पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री करी हो या सी लेवल फ्रॉम डोएक से करा हो तो वो भी इसे भर सकते हैं, वो भी बी लेवल का, ठीक है, आपने बी लेवल का करा हो, ठीक है, ये और या सी लेवल का करा हो, ठीक है, आप उसे भी भर सकते हैं। और साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा, डिप्लोमा आपने जो पोस्ट ग्रेजुएशन है आपने कंप्यूटर से किया हो, ठीक है। इसके बाद कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन के लिए भी यहाँ पे सेम वैकेंसी सेम क्वालिफिकेशन रखी गई है, B B tech I T M S C सीधे कंप्यूटर साइंस है, M C ठीक है। डोएक का ओ लेवल का मांगा गया है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन ऑफ फोक डांस के लिए आपका जो है यहाँ पे पार्टिसिपेट नेशनल स्टेट लेवल पे आपने जो ये आपका डांस और म्यूजिक के लिए रखा गया है, तो उसमें ये बता रखा है कि आप नेशनल और स्टेट लेवल पर आपका परफॉर्मेंस होना चाहिए, ठीक है, ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए, तो उनको प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाएगी। योगा का भी ऐसे ही दे रखा है कि आपकी वन ईयर की ट्रेनिंग होनी चाहिए योगा टीचर की, किसी कहीं से आपने एक साल की ट्रेनिंग करी हो, ठीक है। स्पोर्ट कोच के लिए भी आपका ये कहा है कि आपने आपके पास यूनिवर्सिटी होनी, डिग्री होनी चाहिए कि किसी रेपुटेड रिकॉग्नाइज डिप्लोमा होना चाहिए आपका फिजिकल एजुकेशन का from Lakshmi Bai college of physical education, ठीक है। इस Lakshmi Bai college of physical education और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन होनी चाहिए स्पोर्ट्समैनशिप के लिए, ठीक है। इसका काउंसलर के लिए आपका बी ए बी एस सी, यानी जो काउंसलर होता है तो साइकोलॉजी से बी ए और बी एस सी मांगी गई है, ठीक है। तो with certificate of diploma in counselling, तो ये काउंसलर वाले के लिए बढ़िया मौका है, ठीक है। जर्मन टीचर होना चाहिए, अगर जर्मन टीचर है बी टू लैंग्वेज और common European framework for a language B one level teacher can also apply for the condition of upgradation within year. तो यानी कि जर्मन टीचर की भी यहाँ पे वैकेंसी है। और यहाँ पे आपका अगर आपने डिप्लोमा नर्सिंग से किया तो आप उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं स्टाफ नर्स के लिए, ठीक है। तो ये आपको अप्लाई कैसे करना है दोस्तों, आपको सीधे अपने डॉक्यूमेंट लेके जाना है, आपको इस यहाँ पे पहुँचना है केंद्रीय विद्यालय सेक्टर 24 नोएडा में, ठीक है। यहाँ पे आपको पहुँचना है सेक्टर 24। आप गूगल मैप पे से सर्च करेंगे आपको सीधे मिल जाएगा। ये बहुत ही रेपुटेटेड ऑर्गेनाइजेशन है, kvs सबके ही जहन में है, तो आप इसे भर सकते हैं। देखिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप देख सकते हैं केंद्रीय विद्यालय सेक्टर 24, ठीक है। आपको यहाँ पे पहुँचना है नोएडा में और सुबह पहुँचना है आपको आठ बजे करीब उन्नीस तारीख को और बीस तारीख को तक यहाँ पे आपके जो होंगे आपके इंटरव्यूज़ होंगे। तो और यहाँ पे आपको दे रखा है कि आपको ये जो है आपका PRT और अदर पोस्ट स्टाफ नर्स, तो आपके यहाँ पे डेट दे रखी है कि अगर आप देखिए यहाँ पे PGT वालों के लिए इन इन सब्जेक्ट के लिए वालों को तो उन्नीस तारीख को बुलाया गया है, या इंग्लिश हिंदी और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथ और कंप्यूटर साइंस के लिए। और TGT वाले इंग्लिश हिंदी साइंस मैथ और संस्कृत। अदर पोस्ट जैसे कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन स्टाफ नर्स और काउंसलर के लिए आपको उन्नीस तारीख के लिए जाना पड़ेगा, ठीक है। और बीस तारीख को आपको कॉमर्स इकोनॉमिक हिस्ट्री और ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस जिन्होंने PGT से किया और TGT सोशल साइंस में किया, PRT primary teacher से कराया, ठीक है। और डांस और म्यूजिक टीचर स्पेशल है, गेम्स स्पोर्ट्स वाले, योगा वाले, आर्ट एजुकेशन टीचर वाले, उन्हें बीस तारीख को जाना, ठीक है। तो इस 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 टॉपिक इस नोट को आप याद कर लेना, ठीक है, आपको कब जाना है यहाँ पे, ठीक है। साथ ही आपको साथ ही आपको इस वेबसाइट पे जाना है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट आपके टेस्टिमोनियल होंगे, जो भी आपको साथ में ले आने हैं अपने डॉक्यूमेंट, वो इस वेबसाइट में यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है। आप इस वेबसाइट में जाएं H T T P P S Noida dot K V S dot A C dot in, है ना, इसको फॉलो करते हुए आप जाएं। डिस्क्रिप्शन लिंक में दे रखा है मैंने, आप वहाँ से जाकर संपर्क कर सकते हैं। और यहाँ पे बात कर लेते हैं सैलरी की। देखिए PRT के लिए आपकी इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये दी जाएगी, twenty one thousand two fifty तक दिए जाएंगे, ठीक है, मंथली मंथली कॉन्सोलिडेटेड पे, ठीक है। ऐसी TGT के लिए आपको twenty six thousand two hundred fifty है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी सैलरी है।
ठीक है, फॉर स्टार्टिंग के लिए। देखिए यहाँ पे कोई किसी तरीके का कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा, ठीक है, और आप अगर फ्रेशर हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि यहाँ से kvs से आपको जो भी एक्सपीरियंस काउंट होगा बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपके आने वाली एजुकेशन के लिए, ठीक है। इसके बाद PGT अगर फिजिकल केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स साइंस के, देखिए जो पीसीएम वाले हैं और हिंदी इकोनॉमिक्स वाले हैं उनके PGT के लिए उन्होंने सत्तर सत्ताईस हज़ार पाँच सौ तक रखा गया है, जो कि काफ़ी अच्छी सैलरी है। इसी तरह कंप्यूटर साइंस वालों के लिए भी यहाँ पे twenty seven thousand five hundred रखा गया है कंसोलिडेटेड पे, और कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन के लिए आपको thirty twenty six thousand two thousand two thousand fifty रखा गया है, ठीक है दोस्तों, इतना रखा गया है। अगर प्राइमरी क्लास को पढ़ाता है तो इक्कीस हज़ार दो सौ पचास होगा, सेकेंड क्लास को पढ़ाता है तो आपका छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये होगा, ठीक है। इसके बाद गेम्स और कोच टीचर वालों को इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये दिए जाएंगे। योगा टीचर के लिए भी इतना ही रखा गया है, ठीक है। काउंसलर के लिए आपकी twenty six thousand two hundred fifty या छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये रखा गया है, ठीक है। तो आर्ट और एजुकेशन और नर्स, आर्ट ऑफ एजुकेशन छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक है। इसके बाद नर्स के लिए आपका साढ़े सात सौ रुपये पर डे मिलेंगे, ठीक है दोस्तों। मतलब कि बाईस हज़ार अगर तीस दिन वो काम करते हैं बाईस हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक है, तो इतने रुपये उसके बन जाते हैं, बाईस हज़ार दो सौ पचास रुपये उसके बन जाते हैं, पाँच सौ रुपये सॉरी, है ना, तो इतने उसके बन जाए, उसके भी आराम से इक्कीस हज़ार पाँच सौ तक बन जाएंगे नर्स के, ठीक है। स्पेशल एजुकेटर के लिए आपके इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये रखे गए हैं, ठीक है, ये आपका दे है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ये दे रखा है कि इंग्लिश और हिंदी में बहुत होना चाहिए, थोड़ा अगर एक्सपीरियंस होगा तो उसको प्रोफिशिएंसी टीचिंग में उसको दिया जाएगा। अगर आपने पहले भी टीचिंग कहीं पढ़ा रखी है तो थोड़ा एक्सपीरियंस उसका काउंट होगा, पर लेकिन अगर फ्रेशर आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आपको दो फोटो चाहिए, दो फोटोग्राफ आप ले जाएंगे। कैंडिडेट में download the registration form from, आपको एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है केंद्रीय विद्यालय की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जो अपॉइंटमेंट होगा पूरा कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस, बेसिस पे होगा, ठीक है दोस्तों। आपको ये इसका देखिए आपका पूरा जो आपको ये भर भरना है, ये इंटरव्यू के टाइम में आपको इसके ये वाला फॉर्म आपको भर के ले आना है। यहाँ पे आपको नेम करना है, अपना नेम डालना है, यहाँ पे फादर का नेम, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पोस्टल एरिया, यहाँ पे आपको रिसेंट कोई फोटोग्राफ जो रिसेंट होगी, यहाँ पे इंटरव्यू डेट अगर आपको उन्नीस को देना था यहाँ पे उन्नीस तारीख लिखी है, बीस को देना बीस के लिए। और यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट न्यूज़ पेपर डेट यहाँ पे लिखना है, ठीक है। ये आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे आप पोस्ट वो डालेंगे, ठीक है। अगर आप जो भी पोस्ट के लिए डालें, म्यूजिक टीचर के लिए डाल रहे हैं, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए डाल रहे हैं, ठीक है, जो इसके लिए भी डाल रहे हैं आप डालिए, ठीक है। इसके बाद date of birth, email ID आपको डालनी है, अपना मोबाइल नंबर डालना है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अपनी ट्वेल्थ की ट्वेल्थ के मार्क्स आपको board year of passing mark obtain ये सब लिखना है आपको, ग्रेजुएशन लिखना है आपको, ग्रेजुएशन का कहाँ से यूनिवर्सिटी के ईयर ऑफ पासिंग का मार्क्स कितने ऑब्टेन करे आपने, टोटल मार्क्स उसका परसेंटेज, ऐसी पोस्ट ग्रेजुएशन का भी आपको लिखना है। प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन लिखनी है आपको, अगर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन आपने कर रखी है, कोई प्रोफेशनल कोर्स कर रखा है तो यहाँ पर लिखनी है, वरना आपको ब्लैंक छोड़ना है। इसके बाद आपका अगर आपने कहीं पे स्कूल में कहीं पहले पढ़ा रखा है, कोई टीचर टीचिंग में एक्सपीरियंस कर रखा है, कोई कंपनी में आपकी जॉब करी है, तो उसका एक्सपीरियंस यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा प्रीफरेंस मिल जाएगा उन्हें, थोड़ा वेटेज उनको मिल जाएगा इस चीज़ का, क्योंकि इंटरव्यू में। पर लेकिन यहाँ पे पूरी तरीके से आप अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, अभी जस्ट पास आउट हो, तो आप इसे भर लें, बहुत अच्छा मौका, बहुत अच्छी सैलरी मिल रही है, ठीक है दोस्तों।
और ये मत सोचिए कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है तो दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे रखा जाता है और बाद में परमानेंट हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ होता नहीं, ऐसा कुछ हो जाता है कई बार, बहुत बार होता है ऐसा। और इसका जो एक्सपीरियंस होगा वो बहुत अच्छी तरह काउंट होगा kvs के आने वाली वैकेंसियों में जो आप भर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यह है कि आप अपना नेम डाल दीजिएगा, अपना सिग्नेचर डाल दीजिएगा और अपने इंटरव्यू के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिएगा, डेट कर दीजिएगा, आप जाके इस इंटरव्यू को दे आइए। बहुत ही सुनहरा मौका है, बहुत ही अच्छा मौका है। जब तक जब तक आपकी कोई परमानेंट जॉब नहीं लग रही है तब तक मतलब पार्ट टाइम के लिए बहुत ही अच्छी जॉब है, इतनी अच्छी सैलरी मिल रही है और साथ में आप पढ़ाएंगे बच्चों को, आपको आपका नॉलेज बढ़ेगा और इसका मेन चीज़ वहाँ पे एक्सपीरियंस काउंट होगा, तो उसे भर लीजिए। बहुत ही जेन्युइन नौकरी है, ठीक है। kvs जैसी संस्था में जॉब पाना बहुत ही बड़ी बात है अपने आप में ही। और ये वीडियो पसंद आई लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you once again, subscribe my channel और बाय।